दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसी की संभावना थी और बातचीत चल ही रही थी कि हरियाणा और अन्य राज्यों के चुनावों की घोषणा आजकल में होने वाली है, अंततः हरियाणा में भी चुनावों की घोषणा हो गई है। लेकिन जो आज का हमारा मुद्दा है वो है कि क्या वर्तमान cm nayabsinghsaini और manohar lal khattar जी, जो साढ़े नौ साल हरियाणा के सीएम रहे, और इसमें मैं एक बात और जोड़ दूं, संभवतया भाजपा हाई कमान भी क्या पूर्व गृहमंत्री anil vij को सब मिलकर निपटाने में लग गए हैं। दोस्तों, हरियाणा के इकहत्तर वर्षीय anil vij सबसे धाकड़ नेता माने जाते हैं। वो छह बार हरियाणा में विधायक बने हैं। ऐसे बहुत कम नेता होंगे भाजपा में जो छह बार विधायक बने हों, जितना मुझे जानकारी है। और लगभग जब भी भाजपा सत्ता में आई या चुनावी गठबंधन के तहत रही, आमतौर पर anil vij जी को मंत्री पद से नवाजा गया। लेकिन दोस्तों, जब भाजपा अपने दम पर हरियाणा में सत्ता में लौटी आज से दस साल पहले, तो anil vij, जिनको गब्बर सिंह के नाम से भी पुकारा जाता है, वो अपनी कोई भी बात कहने से चूकते नहीं हैं। तो वो कभी भी साढ़े नौ वर्ष सीएम रहे manohar lal khattar जी से कभी दबे नहीं, अपनी बात कहने में चूके नहीं, और जो बात उन्हें कहनी होती थी वो अवश्य कह के रहते थे, चाहे किसी को बुरा लगे या भला लगे। कई ऐसे बातें भी रही हैं उनकी जो चुभने वाली होती हैं, लेकिन हर एक आदमी का अपना नजरिया होता है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि पिछले दस साल में या साढ़े नौ साल जब manohar lal khattar जी के साथ वो मंत्रिमंडल में रहे, मुख्यमंत्री manohar lal khattar के साथ उनका लगभग छत्तीस का आंकड़ा रहा। दोस्तों, इसी बीच एक और घटना घटी है। वो क्या है कि anil vij जी पुलिस विभाग ने के कुछ अधिकारियों ने जाकर मुंह मीठा कराया और इसी पर बड़ा विवाद हो गया। मुद्दा क्या था कि गृह मंत्री होने के नाते, सीनियर नेता होने के नाते anil vij जी पुलिसकर्मियों के हकों की लड़ाई लड़ते रहे हैं और जब पुलिसकर्मियों की बात, वो वादा पूरा हुआ या मान ली गई और वो संतुष्ट हो गए तो वो पूर्व गृह मंत्री को मिठाई खिलाने चले गए, यानी मुंह मीठा करने चले गए। लेकिन जैसे ही ये बात मतलब मुख्यमंत्री तक पहुंची, वायरल हुआ वीडियो, तो मुंह मीठा कराने वाले दोनों पुलिस वालों का तुरंत तबादला कर दिया गया अंबाला से, अंबाला रेंज से ये हथीन साइड वगैरह। अब सवाल ये है कि पुलिसकर्मियों के प्रमोशन को लेकर मिठाई खिलाना कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं था कि जिससे सीएम नायब सिंह सैनी इतने नाराज हो जाएं और मिठाई खिलाने वाले पुलिसकर्मियों को, को तुरंत अपने पद से हटाकर रिलीव करके उनका बाहर तबादला कर दिया जाए। इस पर anil vij फिर आग बबूला हो गए। उन्होंने तुरंत सीएम को फोन मिलाया, उनकी बात हुई। हालांकि बाद में उन पुलिस वालों के खिलाफ कार्रवाई या उनका तबादला रोक दिया गया, लेकिन anil vij एक बार फिर बुरी तरीके से अपमानित हुए और उनका और उनके चाहने वालों का, उनके करीबी नेताओं का, उनके समर्थकों का कहना है कि ये जानबूझकर पूर्व गृह मंत्री anil vij का अपमान किया जा रहा है।
और जो हालात दिख रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं इस बार anil vij को टिकट भी ना मिले और उनको पार्टी से, यानी एक तरीके से मक्खी, दूध से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दिया जाए। क्योंकि ये सब जानते हैं कि manohar lal khattar जी की गुड बुक में anil vij जी नहीं रहे, और एक कारण नहीं था, कई मामले थे। जैसे manohar lal khattar के सेकंड टर्म में डीजी हेल्थ का केस था, खट्टर सरकार के एमबीबीएस बॉन्ड के खिलाफ वो आए थे, नायब सिंह सैनी को सीएम जन बनाने के फैसले का भी उन्होंने विरोध किया था, सीआईडी विभाग वापस लिए जाने से भी वो नाराज थे, पूर्व डीजीपी यादव के एक्सटेंशन के खिलाफ भी वो नाराज थे। यानी नाराजगी का एक कारण नहीं बल्कि कई कारण ये थे, ये तो मुख्य थे और भी कई कारण थे जिससे उनकी पटरी cm manohar lal जी के साथ नहीं बैठ रही थी। और चूंकि नायब सिंह सैनी, मैं फिर दोहरा रहा हूं कि वर्तमान मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी जिनके नेतृत्व में अब हरियाणा विधानसभा का चुनाव लड़ा जा रहा है, manohar lal khattar और नायब सिंह सैनी एक पेज पर है, एक राय है, और नायब सिंह सैनी manohar lal khattar जी से ही सलाह लेकर कोई भी फैसला करते हैं, ऐसा माना जाता है। तो जो गृह मंत्री, पूर्व गृह मंत्री anil vij का जो फिर अपमान किया गया नए सिरे से, तो उसको वो सीधे तौर पर मान रहे हैं कि ये manohar lal khattar जी का कारनामा है। और manohar lal khattar जी संभवतया भाजपा आला कमान को विश्वास में लेकर ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि वो साढ़े नौ साल anil vij जी से परेशान रहे, कथित रूप से परेशान रहे। और जो anil vij जी के दावे हैं या नाराजगी के कारण हैं, वो भी अपनी जगह सही है कि सीनियरिटी के लिहाज से वो manohar lal जी से भी सीनियर भाजपा के नेता हरियाणा के, और उनका रिकॉर्ड रहा है छह बार चुनाव जीतने का। तो पहली बार तो इसी बात से नाराज थे, थे कि एक नए नाम को जिसके बारे में हरियाणा के लोग बहुत ज़्यादा जानते भी नहीं थे, जब 2014 में सरकार बनी भाजपा की तो उनको सीएम ने बनाकर manohar lal जी को सीएम बना दिया गया। यही नहीं, दूसरे टर्म में भी वो सोच रहे थे शायद उनको इस बार सीएम बना दिया जाए, लेकिन दूसरे टर्म में भी मनोहर लाल खट्टर जी ही सीएम बने। फिर जब manohar lal khattar जी को लोकसभा चुनाव से पहले सीएम पद से हटा दिया गया तो फिर उन्हें उम्मीद बनी थी, उनके समर्थकों की उम्मीद बनी थी कि अब जरूर anil vij जी को हरियाणा का सीएम बनाया जाएगा। लेकिन उनके समर्थकों के अनुसार anil vij के साथ फिर धोखा किया गया और तीसरी बार भी उन्हें न केवल कुर्सी से बाहर, कुर्सी से दूर रखा गया, बल्कि मंत्रिमंडल में ही शामिल नहीं किया गया। और स्थिति यहां तक पहुंच गई है कि 15 अगस्त के दिन ऐसे ऐसे लोगों से झंडा फहरवाया गया, जैसे किरण चौधरी अभी हाल ही में भाजपा कांग्रेस छोड़ के भाजपा में आई थी, एक दो और नेता हैं या बहुत कम छो, छोटे कद के नेता हैं या भाजपा में उनका कोई बहुत बड़ा कद नहीं है, उनसे 15 अगस्त पे झंडा फहरवाया गया और anil vij की देखी की गई। तो कहीं ये सब बातें, ये जो संकेत हैं, कहीं इस बात का तो इशारा नहीं है कि नायब सिंह सैनी और केंद्रीय मंत्री बने manohar lal khattar आला कमान के साथ anil vij को निपटाने की तैयारी कर चुके हैं। और कुछ लोगों का तो यहां तक दावा है कि हो सकता है वर्तमान हरियाणा विधानसभा के चुनावों में शायद anil vij को टिकट ही ना दिया जाए। तो दोस्तों, ये था हमारा मुद्दा कि किस तरीके से हरियाणा में anil vij की देखी की जा रही है और उनको किनारे लगाने का काम वर्तमान मुख्यमंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री manohar lal khattar और कथित रूप से हाई कमान, भाजपा हाई कमान भी उनसे किनारा कर रहा है। और देखने की बात यह है कि जो आशंकाएं हैं कि उनको एमएलए का भी टिकट दिया जाएगा या नहीं। तो दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए किसी मुद्दे पर। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।